voice of Panipat को लाइक करें, शेयर करें, Subscribe करें।
voice of Panipat को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पानीपत और मैं हूं आपके साथ सोनम। कुछ दिन पहले पानीपत में एक बड़ी वारदात हुई थी। मौका था दीपावली पर्व का और उसी रात एक सात साल की बच्ची का अपहरण कर उसके साथ दुष्कर्म किया गया और फिर उसकी हत्या कर दी गई, जिसके बाद पानीपत पुलिस ने दिन रात एक कर दिया आरोपी को ढूंढने में। सभी तरह से जांच की गई, कोने कोने तक खंगाले गए, हर किसी से पूछताछ हुई तो खुलासा हुआ कि इस वारदात को अंजाम देने वाला पड़ोसी युवक ही है। पानीपत पुलिस ने मामले में बिना देरी किए आरोपी को कलकत्ता से गिरफ्तार किया और जब उससे पूछताछ हुई तो आरोपी ने कबूला कि उसने तांत्रिक विद्या में निपुण होने के लिए बच्ची की हत्या कर दी। वहीं इस मामले में एसपी शशांक कुमार सावंत द्वारा इस मामले में आरोपियों की पहचान व सूचना देने पर पचास हजार रुपए का नगद इनाम भी घोषित किया गया था। वहीं अब बच्ची की दुष्कर्म के बाद हत्या की ब्लाइंड वारदात को सफलतापूर्वक सुलझाने वाली टीम का हौसला अफजाई करते हुए पानीपत के एसपी शशांक कुमार सावंत ने टीम को इनाम की पचास हजार रुपए की राशि व प्रशंसा पत्र देकर सम्मानित भी किया है। इतना ही नहीं, टीम द्वारा मानवता का परिचय देते हुए इनाम की पूरी राशि पीड़ित परिवार को सौंप दी गई। सम्मानित होने वाली टीम के बारे में आपको बताएं तो डीएसपी संदीप कुमार व उनका स्टाफ, सीआईए वन प्रभारी इंस्पेक्टर राजपाल व उनकी टीम, सीआईए टू प्रभारी इंस्पेक्टर वीरेंद्र व उनकी टीम, थाना पुराना औद्योगिक प्रभारी इंस्पेक्टर नरेंद्र व उनकी टीम व cyber cell incharge sub inspector Hoshiyar Singh व उनकी टीम को इनाम की राशि व प्रशंसा पत्र देकर सम्मानित किया गया। वहीं अगर घटना की बात करें तो सात साल की बच्ची का अपहरण कर दुष्कर्म करने के बाद उसकी हत्या कर दी गई थी। बच्ची का शव घर के पीछे झाड़ियों में पड़ा हुआ मिला था। सूचना मिलते ही एसपी शशांक कुमार सावंत ने तुरंत वारदात स्थल का स्वयं निरीक्षण कर मौके पर ही निर्देश देते हुए उन्हें आरोपियों की पहचान व जल्द से जल्द पकड़ने की जिम्मेवारी सौंपी थी। एक टीम ने बाई एयर कलकत्ता पहुंचकर वहां आरोपी को हावड़ा रेलवे स्टेशन से काबू करने में कामयाबी हासिल की थी। पूछताछ में आरोपी से खुलासा हुआ था कि उसने तांत्रिक विद्या में निपुण होने के लिए मानव बलि के नाम पर 24 अक्टूबर दिवाली की रात बच्ची की दुष्कर्म के बाद हत्या कर दी थी। पुलिस टीम द्वारा मामले में भौतिक साक्ष्य एकत्रित करने के साथ ही आरोपी को पांच दिन की पुलिस रिमांड पर लेकर वारदात स्थल की निशानदेही करवाने के साथ ही गहनता से पूछताछ के बाद रिमांड अवधि पूरी होने पर आरोपी को कोर्ट में पेश कर जेल भेजा गया था।
वहीं दूसरे मामले की बात करें तो Panipat पुलिस की दमदार व उत्कृष्ट पैरवी ने छह साल की एक बच्ची से दुष्कर्म के मामले में भी दोषी को सजा दिलवाई है। कोर्ट द्वारा दोषी को आजीवन कारावास व पचास हजार रुपए जुर्माने की सजा भी सुनाई गई है, जिससे अब दोषी को अंतिम सांस तक जेल में रहना होगा। तो आप क्या कहेंगे Panipat पुलिस द्वारा की गई इन कार्रवाई को लेकर? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। साथ ही वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। नमस्कार।
सच सिर्फ हम दिखाते हैं।